भांति आज भी हम यहाँ पर लाइव चर्चा का कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं और आज का जो विषय है वह किसी महानुभाव के प्रश्न पर है और उनका प्रश्न है कि जैसा कि विवेक चूड़ामणि में हमने चर्चा की और आदि गुरु शंकराचार्य जैसा कि लिख रहे हैं कि वह ब्रह्मज्ञानी किस प्रकार से दिख सकता है, कैसे उसे तुम बाहर से पहचानोगे, क्या बाहर से पहचान सकते हो? तो आदि गुरु शंकराचार्य इस विषय में कहते हैं, क्या कहते हैं, आइए हम फिर से उस श्लोक को देखेंगे। कवचिन्न मूढ़ो विद्वान क्वचिदपि महाराज विभवः क्वचिद भ्रांतः सौम्यः क्वचिद जगराचार कलितः क्वचित पात्रीभूतः क्वचिदवमतः क्वाप्य विदित विदितश्चरत्येवं प्राज्ञः सतत परमानंद सुखितः सतत परमानंद सुखितः। क्वचिन्न मूढ़ो विद्वान क्वचित चिद अपि, क्वचित अपि अर्थात ब्रह्मज्ञानी, ब्रह्मज्ञानी महापुरुष कैसे दिख सकता है, ये आदि गुरु शंकराचार्य बता रहे हैं। यहां पर किसी सज्जन व्यक्ति का यह प्रश्न है कि भिखारी भी ब्रह्मज्ञानी हो सकता है, मूढ़ भी ब्रह्मज्ञानी हो सकता है, तो इसका मतलब वेदाध्ययन की कोई आवश्यकता तो नहीं है ब्रह्मज्ञान ज्ञानी होने के लिए, क्योंकि भिखारी भी हो रहा है, मूढ़ भी हो रहा है। लेकिन यह कितना बड़ा विरोधाभास है कि भिखारी ब्रह्मज्ञानी हो रहा है, मूढ़ ब्रह्मज्ञानी हो रहा है। ठीक है, ये कितना बड़ा विरोधाभास है कि ऐसा कैसे संभव है कि भिखारी ब्रह्मज्ञानी हो या मूढ़ व्यक्ति। चलो कुछ देर के लिए हम भिखारी को मान भी लें, तो मूढ़ को कैसे माना जा सकता है कि वह ब्रह्मज्ञानी हो गया? जो मूर्ख है, मूर्ख हृदय न चेतिए, मूर्खता की कोई सीमा नहीं होती है, तो भला मूढ़ व्यक्ति ब्रह्मज्ञान और मूढ़ व्यक्ति दोनों का कैसे मेल संभव है? तो सबसे जरूरी क्या है कि यह प्रश्न जो है, यह प्रश्न इसलिए बन गया है क्योंकि सही से सुना नहीं गया, सही से सुना नहीं गया, इसीलिए। चलिए, उस दिन बहुत सारी चर्चाएं हुई थी, उसमें यह एक चर्चा थी, लेकिन आज हम पूरी तरह से इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि क्या भिखारी आदमी भी ब्रह्मज्ञानी हो सकता है, क्या मूढ़ आदमी भी ब्रह्मज्ञानी हो सकता है। सबसे पहली बात कि ऐसा कहा ही नहीं जा रहा कि मूढ़ ब्रह्मज्ञानी हो जाएगा या भिखारी ब्रह्मज्ञानी हो जाएगा। कहा क्या जा रहा है उसे फिर से सुनिए। यह श्लोक क्या कह रहा है, आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर क्या कह रहे हैं, उसको दोबारा हम सुनते हैं।
तो वह कह रहे हैं क्वचिन्न मूढ़ो विद्वान क्वचित अपि महाराज विभवः, क्वचित भ्रांतः सौम्यः, क्वचित जगराचार कलितः। ब्रह्मवेता ब्रह्मज्ञानी महापुरुष कहीं मूढ़, कहीं विद्वान, कहीं राजा महाराजाओं से ठाट बाट से युक्त, कहीं भ्रांत भिखारी की तरह, कहीं शांत और कहीं अजगर के समान निश्चल भाव से पड़ा दिख पड़ता है। कहने का मतलब ये नहीं कहा जा रहा कि भिखारी ब्रह्मज्ञानी बन जाता है या मूढ़ ब्रह्मज्ञानी बन जाता है, नहीं। एक ब्रह्मज्ञानी व्यक्ति आपको भिखारी के रूप में भी दिख सकता है। हो सकता है कि कोई भिखारी के रूप में वो अपना जीवन यापन कर रहा हो और वो ब्रह्मज्ञानी हो, क्योंकि उसे संसार से मोह तो है ही नहीं, तो उसे अपना भिखारी होने का भी कोई मलाल नहीं है उसको। और हो सकता है कि वो बहुत बड़ी क्रांति भी ले आए। ऐसे कई साधु संत हुए जो भिखारी की तरह अपना जीवन उन्होंने व्यतीत किया और कई लोगों का कल्याण भी किया। उन्हें ज्ञान देकर उनको अध्यात्म के रास्ते पर लाकर कई लोगों का उन्होंने कल्याण भी कर दिया। तो इसलिए वो भिखारी की तरह दिख पड़ सकता है। इसका मतलब यह नहीं कि भिखारी ब्रह्मज्ञानी हो रहा है, हर भिखारी ही ब्रह्मज्ञानी हो रहा है, ऐसी भी बात नहीं है। इसीलिए वो कह रहे हैं कि तुम किसी बाहरी परिवेश से, बाहरी बातों से तुम ब्रह्मज्ञानी का निश्चय मत करो कि वो इस वेश में ऐसे दिखाई देगा तभी ब्रह्मज्ञानी होगा। उनके कहने का उद्देश्य ये है। तो वो भिखारी की तरह भी दिखाई दे सकता है, वो मस्त मौला पड़ा हुआ है किसी अवधूत की तरह। यहां पर अजगर शब्द का प्रयोग हुआ है, क्यों? अजगर एक बार खा लेता है तो महीने भर किसी स्थान पे पड़ा रहता है, फिर वो, क्योंकि वो इतना एक बार में ही खा लेता है और उसको पचाता रहता है और उसके शरीर का पोषण होता रहता है, मोटा हो जाता है, भारी हो जाता है, एक जगह पड़ा रहता है, बाकी उसे दुनिया से मतलब नहीं होता। वैसे ही ब्रह्मज्ञानी भी अपना कई बार ऐसे भी होते हैं कि एक जगह पे वो पड़े हुए हैं, ना कहीं आते हैं ना कहीं जाते हैं। किसी को पता चल गया कि भाई ये कोई ऐसे महापुरुष है तो वो उनके पास जाना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह से भी कुछ होते हैं। तो कुछ आपको मूढ़ और ब्रह्म ज्ञान दोनों तो एक साथ संभव नहीं है, क्योंकि जिसको ब्रह्म ज्ञान हो गया वो तो उसकी मूढ़ता खत्म हो जाएगी, ठीक है। जिसको ब्रह्म ज्ञान हो गया उसके पास मूढ़ता तो रहेगी नहीं, वो मूर्ख तो रहेगा नहीं। तो फिर यहां पर मूढ़, क्वचिन्न मूढ़ो क्यों कहा गया?
ये शब्द का प्रयोग क्यों हुआ? क्वचिन्न मूढ़ो विद्वान क्वचित अपि, तो मूढ़ के रूप में भी दिखाई दे सकता है। जैसे मूढ़ के रूप में कहने का मतलब यह है, हम संसार में जिसे मूर्ख समझते हैं, हम संसार में जिनको हम सांसारिक दृष्टिकोण से हम जिसको मूर्खता समझ लेते हैं, तो उस रूप में भी वो दिखाई दे सकता है। ऐसा लगे कि जैसे कोई मूढ़ व्यक्ति है, मूर्ख आदमी है, कुछ इस तरह के उसके व्यवहार में हमें दिखे, लेकिन वो परम ज्ञानी हो सकता है। मूढ़ आपके लिए हो सकता है, सांसारिक दृष्टिकोण से हो सकता है। भगवान श्री कृष्ण श्रीमद् भगवद गीता में कहते हैं, या निशा सर्वभूतानां तस्याम जागृति संयमी यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने। कि या निशा सर्वभूतानां, जो सभी भूत प्राणियों के लिए निशा है, निशा माने रात्रि, जो सभी भूत प्राणियों के लिए रात्रि है, या निशा सर्वभूतानां तस्याम जागृति संयमी, जो संयमी है, जो ज्ञानी है, जो साधक है, जो ब्रह्मज्ञानी है, वह जागता है। जिस निशा में सारे भूत प्राणी सो जाते हैं वह उसमें जागता है। या निशा सर्वभूतानां तस्याम जागृति संयमी यस्याम जागृति भूतानि, जिसे भूतानि, जिसे संपूर्ण जीव जगत जागना समझता है, यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने। मुनियों के लिए, ज्ञानियों के लिए वह निशा के समान है, उनका जागना सोने के बराबर है। जो माया के प्रति जागृत है, माया के खेल के प्रति जागृत है, जो अध्यात्म के प्रति एक कदम भी नहीं बढ़ाता, जो ध्यान की गहराई में थोड़ा सा भी उतरने की कोशिश नहीं करता और मात्र अपने आप को सांसारिक विषयों से ही सुखी करने के प्रयास में लगा रहता है, और कैसे भी कर्म करके, जैसे कि ज्यादातर लोग क्या कहते हैं, जिस आदमी ने बहुत धन कमा लिया, जैसे भी कमा लिया, भाई बड़ा होनहार बालक है, देखो इतनी कम उम्र में इतना पैसा कमा, भले जैसे भी कमाया हो, किसी तरह से कमाया हो, चाहे साइबर क्राइम करके कमाया हो, इंजीनियर है वो, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, भले फ्रॉड करके कमाया हो। अभी कुछ दिन पहले मैंने फ्रॉड पर भी एक वीडियो, वीडियो के अंदर बताया था, ठीक। तो अगर धन कमा लिया तो ही इज इंटेलिजेंट, ठीक है, वो एक बुद्धिमान व्यक्ति है, फिर हम ऐसा कह देंगे और हम उसे एक जागरूक व्यक्ति मानना शुरू कर देंगे। तो भगवान कृष्ण कहते हैं कि तस्याम जागृति संयमी यस, यस्या, तस्याम जागृति भूतानि जो है, या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागृति संयमी यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने। जो भूत प्राणियों के लिए जो जागना है वो माया के अंदर सोने को जागना समझते हैं, माया के नशे में जीवन को बिताना वो जागृति समझते हैं। ठीक है, ठीक है, धन कमाना अच्छी बात है, परंतु धन में लिप्त होना बुरी बात है।
वो जी का जंजाल है और अनेक कितने भी आप इंटेलिजेंट बनिए, लेकिन चिंता मत कीजिए, आपके दुख का कारण, आपके ब्रेन हैमरेज, आपके हार्ट अटैक का कारण कहीं ना कहीं आपका धन ही बन जाता है। आपके बहुत सारी बीमारियों का कारण आपके पास धन की बहुलतया ही बन जाती है, अधिकता ही बन जाती है। कहीं ना कहीं संसार के रिश्ते नाते ही अनेकों बीमारियों के कारण बन जाते हैं। ठीक है? तो जिसे आप जागना समझ रहे हैं, श्री कृष्ण यहां पे कह रहे हैं कि जिसे सारे भूत प्राणी जागना मानते हैं, वास्तव में वो सोने के बराबर है। तो माया के प्रभाव में कर्म करना, माया के फिरत सदा माया करी प्रेरा, कालही कर्म ही स्वभाव गुण घेरा, कबहू करी करुणा नर देही, देत ईश बिनु हेतु स्नेही। तो माया के प्रेरणा से जीव फिरता है, भटकता है, भटकता है। माया की प्रेरणा से वो कर्म करता है और कर्मों के फलों को भोगता है और भटकता है। तो इस प्रकार से उसका जीवन व्यतीत होता रहता है। तो इसीलिए भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि जो निशा है, सभी सभी यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने, सभी भूत प्राणियों के लिए जो जागना है वह मुनियों के लिए सोने के बराबर है। मुनि जन, ज्ञानी जन, ब्रह्मवेता, ब्रह्मनिष्ठ, ब्रह्मज्ञानी के लिए वो सोना है, वो जिसको वो जागना समझते हैं, जिसको वो जागना समझते हैं वो उनके लिए सोने के बराबर है। मतलब कि वो आदमी सो रहा है, निद्रा में सोया हुआ है, माया की निद्रा में। ये श्लोक जो श्रीमद् भगवद गीता में आता है। इसीलिए मूढ़ सांसारिक दृष्टिकोण से जो मूर्ख प्रतीत होता है, सांसारिक दृष्टिकोण से जो मूर्ख प्रतीत हो रहा हो, तो एक ब्रह्मज्ञानी कई बार ऐसी अवस्था में भी दिखाई दे सकता है जैसे कि सांसारिक हिसाब से उसके सारे कर्म जो हैं या उसका जो व्यवहार है वो मूढ़तापूर्ण है। एक ब्रह्मज्ञानी योगी, सिद्ध योगी, जीवन मुक्त योगी ऐसी अवस्था में भी दिखाई सक, दिखाई दे सकता है कि सांसारिक दृष्टिकोण से, व्यवहारिक संसार के व्यवहारिक दृष्टिकोण से वह जो है मूढ़ता पूर्ण व्यवहार का प्रदर्शन कर रहा हो, मूढ़तापूर्ण व्यवहार का प्रदर्शन कर रहा हो, ऐसा भी दिखाई दे सकता है। इसका अर्थ यह नहीं हुआ कि वह मूढ़ है। सांसारिक दृष्टिकोण से ऐसा दृष्टिगोचर हो सकता है कि वह मूढ़ व्यक्ति है, लेकिन वो ब्रह्मज्ञानी। ऐसे कई चीजें ऐसे होती थी, महापुरुष ऐसे कई काम करते थे जिससे कि लोगों को लगता था कि ये ऐसे कई योगी हुए जो इस प्रकार से अपना जीवन बिताते थे कि लोगों को लगता था कि ये मूर्ख आदमी। एक बार क्या हुआ, तैलंग स्वामी।
अपना अवधूत रूप में वो विचरण करते थे। कुपिन बांधते थे और कुपिन के अलावा शरीर पर बारहों मास कोई कपड़ा वो नहीं पहनते थे। बारहों महीना, ठंड हो, गर्मी हो, बरसात हो, मात्र एक कुपिन पर वो रहते थे। काशी में गंगा के जल पर वो तैरते थे, तो काफी लोग उनसे मिलने जाते, दर्शन करने जाते, इस तरह से। तो अंग्रेजों ने एक बार क्या किया कि ये आदमी ऐसे नंग धड़ंग रहता है, तो पकड़कर जेल में डाल दिया। पकड़कर तैलंग स्वामी को कहते हैं कि जेल में डाल दिया गया। जब जेल में डाल दिया गया तैलंग स्वामी को, तो शाम हुई, शाम को देखा और सुबह जब हुई तो वो जेल में थे ही नहीं, गायब थे जेल से। तो जब जेल में नहीं थे तो वो सारे जो वहां के पुलिस जो थी जेल के अंदर, वो कहे भाई तो भाग गया, ये कैसे भाग गया, कहां से भागा, ना कोई सुरंग बनाया, ना कोई दीवार तोड़ी और ना ताला तोड़ा, कुछ किया भी नहीं और भाग भी गया, कैसे संभव है? तो तैलंग स्वामी ने देखा कि सब मुझे ढूंढ रहे हैं। तैलंग स्वामी कहाँ थे? जेल के उस जो जो बैरक में उनको रखा गया था उसकी छत पर थे। उसके छत पर <coughs> उसकी छत पर वो मॉर्निंग वॉक कर रहे थे। तो छत पर अब जेल में सीढ़ियां नहीं होती। अगर आप जेल में जाएंगे तो जेल के अंदर जो सीढ़ियां नहीं बनाई जाती हैं, जेल के अंदर ऑफिस एरिया में सीढ़ियां होती हैं जो कि पुलिस के कंट्रोल में होता है, लेकिन कैदियों के जितने भी बिल्डिंग्स होते हैं उनमें सीढ़ियां, छत के लिए सीढ़ियां नहीं होती। वैसे अगर डबल स्टोरी कोई बिल्डिंग बनाई गई है तो वहां सीढ़ी होगी, लेकिन छत पर जाने की कोई सुविधा नहीं दी जाती है जेल के अंदर। तो अब जो है वो छत पर अपना टहल रहे थे, घूम रहे थे। तो उन्होंने, लोगों ने देखा तो उन्होंने अब उन्होंने खुद आवाज लगाई कि अरे कहाँ ढूंढ रहे हो, मैं तो यहाँ पे हूं, मैं तो यहाँ पर हूं और मैं खुली हवा मुझे पसंद है सुबह सुबह की, तो मैंने सोचा कि छत पे आ जाते हैं। लेकिन छत पे गए कैसे, बाहर निकले कैसे, ये अंग्रेजों को कभी समझ में नहीं आया। तो वो उनको मूढ़ प्राणी समझते थे। तो अंग्रेजों ने तैलंग स्वामी को एक मूढ़ व्यक्ति, मूर्ख आदमी समझ करना, इसको रहने का आ, कोई <coughs> तरीका इसके पास है, ना कपड़े पहनता है ये ढंग से, नग्न धड़ंग घूमता रहता है। तो इस आदमी को एक मूर्ख व्यक्ति समझकर अंग्रेजों ने तैलंग स्वामी को जेल में बंद कर दिया था। लेकिन थे तो वो ब्रह्मज्ञानी। तो बाहरी व्यवहार में कई बार ऐसे ब्रह्मज्ञानी होते हैं जो सांसारिक मनुष्यों की नजर में मूढ़तापूर्वक व्यवहार रखते हैं, वो हम ऐसे नहीं समझ पाएंगे। या कई बार ब्रह्मज्ञानी कुछ ऐसा करते हैं जो कि साधारण मनुष्य के समझ के बाहर होता है, तो उनको लगता है कि भाई ये तो मूढ़तापूर्वक कार्य है।
मूढ़तापूर्वक कार्य है। चाणक्य जब एक मट्ठे को लेकर कांटों के ऊपर डालने लगे, कांटों पर डालने लगे, तो भाई ये कांटों को खत्म करने का ये कौन सा तरीका है? लेकिन वो अपने शिष्यों को सिखाना चाहते थे। दूसरे लोगों ने कहा कि अगर तुम इतनी ही कांटे परेशान करे तो उखाड़ के फेंक दो, कुदाल लाओ और अच्छे से करो। लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। मट्ठा डाल दिया कि चींटियां आएंगी मट्ठे से आकर्षित होकर, मट्ठे की खुशबू से, और धीरे धीरे वो मट्ठा खाएंगी और कांटे को भी खत्म कर देंगी। उनका तो ये फॉर्मूला था, लेकिन वो अपने शिष्यों को कुछ समझाना चाहते थे। तो वो ऐसे ज्ञानी पुरुष कुछ ऐसे कर्म करते हैं जो साधारण मनुष्यों को मूढ़तापूर्ण लग सकता है। तो वैसे ही तैलंग स्वामी का नंग धड़ंग रहना, अवधूत वेश में रहना अंग्रेजों को एक मूर्ख व्यवहार लगता था, एक असभ्य व्यवहार लगता था। तो अंग्रेजों ने अपने सैनिक भेजे, अपने पुलिस वाले को भेजा और तैलंग स्वामी को गिरफ्तार कर लिया, उनको अरेस्ट कर लिया और जेल में बंद कर दिया कि भाई तुम समाज में गंदगी फैलाते हो, नंग धड़ंग घूमते रहते हो। ठीक है, लेकिन उन्हें क्या पता कि जिसकी हुकूमत पंचभूतों पे चल रही है उसे जेल की सलाखें क्या बांध पाएंगी। वो तो छत पे चले गए और पता भी नहीं चला लोगों को कैसे चले गए, और ऊपर से आवाज भी लगा रहे हैं कि मैं यहां पर, ठीक है, मैं यहां पर हूं, चिंता मत करो, टहल कर आ जाऊंगा नीचे। और तुम जहां, क्योंकि उनके लिए खुले में रहना, जेल में रहना, योग रतो वा भोग रतो वा संग रतो वा संग विहीन, कोई मतलब नहीं। भोग में रहेगा, योग में रहेगा, संग में रहेगा, संग विहीन रहेगा, कमरे में बंद रहेगा, पहाड़ी पे रहेगा, जंगल में रहेगा, जेल में रहेगा, सब बराबर है उसके लिए। कहाँ रहेगा वो? ठीक है, तो इसलिए आदि गुरु शंकराचार्य ने यहां पर कहा है कि मूढ़ के समान भी दिखाई दे सकता है वो। कन्व मूढ़ो क्वचिन्न मूढ़ो विद्वान क्व चिदपि महाराज विभव, और राजा की तरह ठाट बाट से युक्त भी दिखाई दे सकता है। राजा की तरह ठाट बाट से युक्त भी दिखाई दे सकता है, विद्वान की तरह भी दिखाई दे सकता है। जैसे आदि गुरु शंकराचार्य ने इतने कम उम्र में इतने सारे भाष्य दे दिए, इतनी सारी चीजें लिख दी, तो विद्वान के रूप में भी वो दिखाई दे सकता है, विद्वत भी दिखाई दे सकता है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने महाकाव्य की रचना कर दी, सबसे बड़ा काव्य दुनिया का सबसे बड़ा काव्य रामचरितमानस। ठीक, तो वो कई तरह से दिखाई दे सकता है कि वो ऐसा ही दिखाई देगा, वो सन्यासी वेश में दिखाई देगा, जरूरी नहीं वो मूढ़ की तरह भी दिखाई दे, वो भिखारी की तरह भी दिखाई दे, वो भ्रांत की तरह भी दिखाई दे, ठीक है, वो राजा की तरह ठाट बाट दिखाई दे, वो किसी विद्वान आदमी की तरह भी दिखाई दे, संभव है। ठीक है, कई बार वो बहुत ही व्यवहार कुशल दिखाई दे।
ठीक, तो इसीलिए यह नहीं, अब तैलंग स्वामी हमेशा अपना गृहस्थी से दूर एक अवधूत की तरह जीवन जीने वाले ब्रह्मज्ञानी ब्रह्मवेता थे और वही काशी में श्री श्यामाचरण लाहिड़ी महाशय रहते थे। तो श्री श्यामाचरण लाहिड़ी महाशय जी वो गृहस्थ व्यक्ति थे, उनकी तीन पुत्रियां, दो पुत्र, पांच संतानें थीं और वो उन्होंने उस समय अंग्रेजी सरकार में नौकरी भी की थी, कई अफसर उनके शिष्य भी बन गए थे। लेकिन हमेशा अपने कर्म में लगे रहना, अपनी संस्कृति में लगे रहना और नौकरी वोकरी सब छोड़कर वो अपने घर में ही, काशी में स्थित उनका जो घर था वहीं पर वो वास करने लगे हमेशा के लिए। ठीक, और एक ऐसा जीवन जिया। जब वो तैलंग स्वामी के पास गए तो तैलंग स्वामी ने उनको गले लगा दिया, उनको चरण स्पर्श करने नहीं दिया और कहा कि इसने तो गृहस्थ में रहकर ही उस अवस्था को प्राप्त कर लिया, ब्रह्मवेता हो गया, ब्रह्मज्ञानी हो गया। ठीक है, तो इसलिए ये अलग अलग आदि गुरु शंकराचार्य यहां समझाना चाहते हैं कि तुम ऐसा सोच के कोई फिक्स करके मत चलना कि वो ब्रह्मज्ञानी कहीं इस रूप में दिखाई देगा। जी नहीं, तुम्हें उसके ज्ञान से, उसकी चर्चा से ही कुछ बातें समझ में आ सकती हैं और उसके संपर्क से, उसका संपर्क प्राप्त होने से तुम्हें जो है कुछ स्वामी के बारे में हमने सुना, लाहिड़ी महाशय जी के बारे में सुना और कई ऋषि मुनि जो अपना जीवन कुछ इस प्रकार से व्यतीत करते थे। तो इसीलिए आदि गुरु शंकराचार्य यहाँ पर कहते हैं कि जो ब्रह्मज्ञानी है वह मूढ़ के समान, विद्वान के समान, राजाओं की तरह ठाट बाट के समान, भ्रांत के समान, दरिद्र के समान भी दिख सकता है, संपन्न भी दिख सकता है, दरिद्र भी दिख सकता है, लेकिन वो सब एक जैसी अवस्था में ही संसार में रहते हैं। ठीक है, तो वह परमानंद में मग्न हुआ विद्वान के समान कहीं सम्मानित होता और कहीं अपमानित होता और कहीं अज्ञात रहकर अलक्षित गति से विचरता हुआ भी रह सकता है, दिख पड़ता है। अज्ञात रहकर जैसे उसे कोई नहीं जानता, कहीं वो सम्मानित होता हुआ तो कहीं अपमानित होता हुआ तो कहीं अज्ञात रहकर, मतलब जैसे उसे कोई जानता ही नहीं है, लोग दुनिया उसे नहीं जानती, लेकिन वो ब्रह्मज्ञानी व्यक्ति है। वो कहीं कंदराओं में पड़ा हुआ है तो कहीं गुफाओं में पड़ा हुआ है, कहीं गांव में पड़ा हुआ है, लेकिन है वो ज्ञानी पुरुष। उसने अपनी साधना से, अपने योग से ऐसी अवस्था को प्राप्त कर लिया। तो कहने आदि गुरु शंकराचार्य यह सब कहकर यह समझाना चाहते हैं कि ब्रह्मज्ञानी तुम कोई बहुत फेमस हो जाएगा तभी, हाँ जो फेमस है लोग उसके पास जाएंगे, लेकिन तभी वो ब्रह्मज्ञानी है जिसके पास पीछे बहुत भीड़ है, तभी वो ब्रह्मज्ञानी है, यह जरूरी नहीं है। ऐसा सोचकर या ऐसा समझकर नहीं चलना चाहिए।
बस ये ध्यान देने वाली बात है। ऐसा सोचकर या ऐसा समझकर नहीं चलना चाहिए, ना किसी वेश को देखकर समझकर चलना चाहिए कि फलाना व्यक्ति ऐसा वेश धारण करता है तो ब्रह्मज्ञानी हो गया। कोई यूनिफॉर्म नहीं बनाई गई ब्रह्मज्ञानियों की, ठीक। तो ये चीज है। तो इन सब बातों को पर ध्यान देने हेतु आदि गुरु शंकराचार्य यहाँ पर लिख रहे हैं कि एक ब्रह्मज्ञानी भिखारी की तरह अपना जीवन व्यतीत कर रहा हो, मूढ़ की तरह व्यवहारिक दृष्टिकोण से मूढ़ नजर आ रहा हो, राजा की तरह ठाट बाट में नजर आ रहा हो, जैसे राजा जनक। और सुखदेव मुनि को संशय हो गया कि भाई ये आदमी ज्ञानी कैसे हो सकता है, ये तत्व ज्ञानी कैसे होगा, इसे ब्रह्म का ज्ञान कैसे होगा, ये कैसे हो सकता है, ये तो राजा है, तो ठाट बाट में रहने वाला, राजपाट से इसे फुर्सत कहाँ। तो इस प्रकार से सुन समझ लिया किसने, सुखदेव मुनि ने। तो सुखदेव मुनि ने कुछ ऐसी बात समझ ली, तो इसलिए उनको संशय भी हो गया था एक बार के लिए। तो हमें यही आदि गुरु शंकराचार्य समझाते हैं कि ऐसा कोई मत सोच के चलना कि ऐसे दिखाई देगा वैसे दिख पड़ेगा, वो भ्रांत भी दिख सकता है। यहाँ तक कि वो हर एक्सटेंट तक बातें अपनी ले जा रहे हैं कि अपमानित भी हो सकता है, सम्मानित भी हो सकता है, अज्ञात भी हो सकता है। अज्ञात मतलब कोई उसे जानता ही नहीं है, वो ब्रह्मज्ञानी है, इतनी बड़ा बड़ी दौलत अपने साथ लेकर है, लेकिन कोई उसे जानता ही नहीं है, बिल्कुल एक अलग ही अवस्था में पड़ा हुआ है, दुनिया से कोई मतलब ही नहीं रहता, बिल्कुल अज्ञात की तरह रहता है। ठीक है, प्रसिद्ध भी हो सकता है, प्रसिद्ध भी हो सकता है, लेकिन हर प्रसिद्ध व्यक्ति ब्रह्मज्ञानी होगा या हर प्रसिद्ध संत ब्रह्मज्ञानी होंगे, ऐसा जरूरी नहीं है। ठीक है, तो यही आदि गुरु यहां पर समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि ब्रह्मवेता महापुरुष कहीं मूढ़, कहीं विद्वान, कहीं राजा महाराजाओं के ठाट बाट से युक्त दिखाई देता है, वह कहीं भ्रांत, कहीं शांत और कहीं अजगर के समान निश्चल भाव से पड़ा दिखाई देता है। इस प्रकार निरंतर परमानंद में मगन हुआ विद्वान कहीं सम्मानित, कहीं अपमानित और कहीं अज्ञात रहकर अलक्षित गति से विचरता। अलक्षित गति मतलब ऐसा व्यक्ति जिसका कोई जीवन में कोई लक्ष्य ही ना हो। और वैसे भी जो ब्रह्म ज्ञानी है भला उसका जीवन में क्या लक्ष्य होगा, कोई लक्ष्य उसका नहीं हो सकता। ठीक, तो जीवन में जैसे कोई लक्ष्य ही उसका ना हो, ठीक है, जीवन में जैसे कोई लक्ष्य ही उसका ना हो, ऐसा दिखाई देगा। और वैसे भी ब्रह्मज्ञानी का कोई लक्ष्य होता नहीं है, तो अज्ञात रूप में जैसे उसे कुछ करना ही ना हो, और कहीं पर हो सकता है समाज सेवी के रूप में दिखाई दे, संत के रूप में दिखाई दे दे, समाज सेवी के रूप में दिखाई दे दे। तो ब्रह्मज्ञानी इस प्रकार से कई रूपों में दिख सकता है। ठीक है, तो ये समझाने का उन्होंने प्रयास किया है। ऐसा नहीं, उनके कहने का तात्पर्य यह नहीं है कि कोई भिखारी है और मूढ़ है तो बिना वेदाध्ययन, किसी ने पूछा कि वेदाध्ययन किए बिना ही वो ब्रह्मज्ञानी हो जाएगा फिर तो। और वैसे भी ब्रह्मज्ञानी होने के लिए अध्ययन नहीं, DHYAN YOG की आवश्यकता है, निधिध्यासन की आवश्यकता है। प्रैक्टिकल शास्त्र हमें प्रेरणा देते हैं। इसलिए विवेक चूड़ामणि में आदि गुरु शंकराचार्य ने कहा कि आ, वो वर्णन करते हुए एक बात कहते हैं कि अभिज्ञाते परितत्वे शास्त्राधितस्तु निष्फला, विज्ञाते अपि परितत्वे शास्त्राधितस्तु निष्फला। अगर तुम्हें तत्व ज्ञान नहीं तो शास्त्र तुम्हारे लिए निष्फल है, अगर तुम्हें तत्व ज्ञान है तो भी शास्त्र निष्फल है। यह बात तत्व ज्ञान के संदर्भ में कही जा रही है। अगर तुम्हें तत्व ज्ञान प्राप्त करना है तो शास्त्र तुम्हें तत्व ज्ञान नहीं दे पाएंगे। ठीक है, अगर तुम्हें तत्व ज्ञान हो गया है तो भी शास्त्र तुम्हारे लिए निष्फल है। तो ये निष्फल किस संदर्भ में? तत्व ज्ञान के संदर्भ में यह बात कही जा रही है, ये ध्यान रखिएगा। तत्व ज्ञान के संदर्भ में शास्त्रों का अध्ययन निश्चय ही निष्फल है, परंतु तत्व ज्ञान प्राप्ति हेतु जो प्रेरणा मिलनी है कि तत्व ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, तत्व ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, ब्रह्म ज्ञान के मार्ग पर आगे बढ़ना, ब्रह्म ज्ञान के मार्ग पर आगे बढ़ना चाहिए, ये जो प्रेरणा मिलनी है वो शास्त्रों से मिलती है, गुरु से मिलती है। अन्यथा ये भी कह दिया कि गुरु और शास्त्र दोनों आपको तटस्थ ज्ञान ही देते हैं, मतलब आपको एक ट्रैक पर ले आते हैं। ठीक है, तटस्थ मतलब किनारे पर ले आते हैं। अब गोता तो आपको लगाना है ना, डुबकी तो आपको लगाना है। ठीक है, तो इस प्रकार से तटस्थ ज्ञान हमें प्रदान करते हैं शास्त्रों के विषय में, ऐसा वो कहते हैं, गुरु के विषय में कहते हैं। और शास्त्र का तत्व ज्ञान के संदर्भ में शास्त्र निष्फल है, अगर मिल गया तो भी, नहीं मिला तो भी। अगर तत्वज्ञानी आप हो गए, ब्रह्मवेता आप हो गए तो भी शास्त्र निष्फल है, अगर नहीं हुआ तो भी शास्त्र निष्फल है। दोनों ही अवस्था में शास्त्र निष्फल है, लेकिन तत्व ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, इसके लिए जो प्रेरणा है वह शास्त्रों से ही प्राप्त होती है। उसका जो दार्शनिक व्याख्या है और तर्क है वह शास्त्रों से ही प्राप्त होते हैं। तो प्रेरणा के लिए वो तर्क और वो व्याख्या जरूरी है। अब विवेक चूड़ा चूड़ामणि हम यहाँ पर चर्चा में ला रहे हैं तो कई लोग प्रेरित हो रहे हैं, कई लोगों को प्रेरणा मिल रही है, कई लोग उससे लाभान्वित हो रहे हैं। तो प्रेरणा मिलने के लिए शास्त्र फिर अनिवार्य हो जाते हैं, जरूरी हो जाते हैं। ठीक, तो ये यहां पर आदि गुरु शंकराचार्य इसलिए कह रहे हैं कि भाई विद्वान भी हो सकता है, शास्त्रों का ज्ञाता भी हो सकता है, और ऐसा भी ब्रह्मज्ञानी हो सकता है जिसने शास्त्र अध्ययन ना किए हो।
अब रामकृष्ण परमहंस जैसे संत, कबीर जैसे संत, शास्त्रों का बहुत अध्ययन ना करने के बाद भी वो शास्त्रों का मूल जानते थे, उसका सार जानते थे। ठीक है, ठाकुर रामकृष्ण परमहंस ने मात्र प्रारंभिक कुछ शिक्षाएं ही प्राप्त की थी, एक प्राइमरी लेवल तक का एजुकेशन ही उनको बाहर से प्राप्त था। तो निश्चय ही उन्होंने संस्कृत भाषा के व्याकरण और उसके बड़े-बड़े ग्रंथों का अध्ययन, हाँ, स्वामी विवेकानंद और उनके शिष्यों ने, दूसरे गुरु भाइयों ने या शिष्यों ने किए थे, लेकिन ठाकुर ने नहीं किए थे। लेकिन ठाकुर सब जानते थे, वो शास्त्रों का सार जानते थे, वेदों का संपूर्ण सार जानते थे, क्योंकि वेद कैसे प्रकट हुए, वेद कैसे प्रकट हुए, वेद अस्तित्व में कैसे आए, तो उन ऋषि मुनियों के द्वारा ही आए जो कि ध्यान की गहराई में उतरे। तो वेद सर्वप्रथम ऋषियों के हृदय में प्रकट हुए। ऋषियों के हृदय में कैसे प्रकट हुए? अनुभूति रूप में प्रकट हुए। क्या कुछ लोग ऐसे व्याख्या करते हैं जैसे कि उनको मंत्र लिखे हुए हृदय में दिखाई देते थे? जी नहीं, अनुभूति रूप में प्रकट हुए। इसीलिए लिखने का काम बहुत बाद में हुआ, पहले श्रुतियां आई। श्रुतियां मतलब वेदों की जो शिक्षा थी वह सुनकर सुनकर चर्चा में लाई जाती थी, मात्र श्रवण होता था उसका, इसलिए श्रुति कहे गए पहले। उन श्रुतियों को ही बाद में भाषा का विकास करके, लिपि का विकास करके, संस्कृत लिपि जो देवनागरी लिपि आई उसके माध्यम से फिर लिखा गया। ठीक है, तब वो लिखित रूप में आया, स्क्रिप्ट में आया। ठीक है, नहीं तो पहले वो सुनने में ही आता था। और वो आया कैसे वो ज्ञान, वेदों का ज्ञान, तो ऋषि मुनि अपने DHYAN YOG से अपने हृदय गुहा में प्रवेश करके, हृदय गुहा के की जो का जो बंधन है उसको तोड़कर, भिदंते हृदय ग्रंथि छिदंते सर्व संशया, हृदय ग्रंथि का भेदन करके ऋषि मुनियों ने उस सत्य को जाना और संसार के संपूर्ण रहस्य को जाना, और उन्होंने वेदों में हमें दे दिया। अब चाहे वो संसार वेदों में संसार के संपूर्ण रहस्य को दे दिया, ब्रह्म के बारे में भी बताया और संसार के बारे में भी बताया, योग के बारे में भी बताया, भोग के बारे में भी बताया, कर्म के बारे में भी बताया और कर्मों से मुक्ति का भी मार्ग बताया। ठीक है, तो वेदों में सारी चीजें ऋषि मुनियों ने फिर संकलित की, बाद में पहले श्रुति के रूप में वो, वो प्रचार में आई और फिर लिखित रूप से वो प्रचार में आने लगी। ठीक है, तो वेद ऐसा नहीं कि उन्होंने कोई संस्कृत के अक्षर या मंत्र, मंत्र, मंत्र उनको मन में मिले या हृदय गुहा में प्राप्त हुए DHYAN YOG के द्वारा, तपस्या के द्वारा, तो कोई लिखे हुए मंत्र ना मिले थे, अनुभूतियां मिली थी, दिव्य अनुभूतियां, ब्रह्म अनुभूति उन्हें प्राप्त हुई थी। और जो DHYAN YOG कर, करता है रेगुलर, जिन्होंने DHYAN YOG का course भी किया है और करते हैं, तो वो खुद ही अनेकों अनुभूतियों से गुजरते हैं।
अनेकों एक्सपीरियंस उनको होते, अनुभूतियां होती हैं, सूक्ष्म जगत की अनुभूतियां होती हैं, हिरण्यगर्भ की अनुभूतियां होती हैं, और उससे परे अनुभूतियों की ओर वो आगे बढ़ जाते हैं। तो इस प्रकार वेद ऐसे इस तरह से अस्तित्व में आए। तो DHYAN YOG के माध्यम से अगर वेदों का अध्ययन, औपचारिक अध्ययन नहीं भी किया है तो भी कोई ब्रह्मज्ञानी हो सकता है। परंतु जनमानस को प्रेरणा मिले और पूरे संसार में मनुष्य को प्रेरणा मिले, इसीलिए शास्त्र वाक्य का प्रचार जरूरी है, वेद वाक्यों का प्रचार जरूरी है। तो कुछ ब्रह्मज्ञानी इस प्रकार से जो विद्वान के रूप में अपना व्यवहार रखते हैं तो वो प्रचार भी कर देते हैं ताकि लोगों को प्रेरणा मिल सके। ठीक, तो इस प्रकार से ब्रह्मज्ञानी अनेक अवस्थाओं में आपको देखने को मिल सकते हैं। आप कोई भ्रम मत पाल के बैठिएगा कि ऐसा ही दिखाई देगा, दाढ़ी बाल बढ़ा के रखेगा एकदम साधु वेश में, धोती कुर्ता पहनेगा या धोती ही सिर्फ पहने तभी ब्रह्मज्ञानी होगा, या फिर वो एकदम भगवे में ही रहेगा तभी ब्रह्मज्ञानी होगा, या माथे पे तिलक लगाएगा तभी ब्रह्मज्ञानी होगा। लगा भी सकता है। आप ब्रह्मज्ञानी की खोज इन सब चीजों से मत कीजिए। हाँ, संस्कृति का पालन करना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन ब्रह्मज्ञानी होना एक अलग विषय है। तो ब्रह्मज्ञानी की खोज आप इन सब रूपों में ना ही करें तो बेहतर है। यह आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर कह रहे हैं कि ऐसा ब्रह्मवेता कई रूपों में दिख सकता है, भिखारी की तरह भीख मांगता हुआ, भ्रांत रूप में राजा की तरह ठाट बाट से युक्त, विद्वान की तरह कहीं प्रवचन या कुछ बोलता हुआ, भाषण देता हुआ, लोगों को समझाता हुआ, या फिर सम्मानित होता हुआ, या अपमानित होता हुआ, या बिल्कुल अज्ञात, जिसे उसे कोई जानता ही नहीं है, बिल्कुल अज्ञात। तो इसीलिए भगवान कृष्ण एक बार मिथिला नगरी गए। भागवत महापुराण में चर्चा आती है, वो मिथिला नगरी आए दो ब्रह्मज्ञानियों से मिलने के लिए, एक राजा जनक और एक मिथिला नगरी के एक ब्राह्मण थे जो कि ब्रह्मज्ञानी थे। दुनिया उन्हें नहीं जानते थे, लेकिन वो ब्रह्मज्ञानी थे। तो कृष्ण दर्शन करने स्वयं आते हैं मिथिला में, उनके कृष्ण को आना पड़ता है। और जब राजसूय यज्ञ किया युधिष्ठिर ने युद्ध के बाद, तो कहते हैं कि उस समय ऋषि मुनियों को बुलाया, तो एक स्वपच्य मुनि थे, स्वपच्य मुनि थे, पांडवों ने उनको नहीं बुलाया, पांडवों ने उनको नहीं बुलाया। तो जब उनको नहीं बुलाया, यज्ञ किया, यज्ञ पूर्ण नहीं हुआ, यज्ञ का जो पूर्ण फल प्राप्त होना था वो नहीं हुआ, तो भगवान कृष्ण ने कहा कि तुमसे कोई कमी हो गई, उस कमी को पूरा करो। तो क्या कमी हो गई है? तो भगवान ने पूछा कि आपने सभी ऋषि मुनियों को बुलाया, सबके नाम गिनवा दिए। तो कृष्ण ने पूछा कि क्या स्वपच्य मुनि को बुलाया है? स्वपच्य मुनि को तुमने बुलाया है? युधिष्ठिर ने कहा कि नहीं बुलाया, क्योंकि हमारे मन में यह आ गया कि उनका जन्म शूद्रकुल में हुआ है, तो फिर हम उन्हें क्यों बुलाएं? तो कुछ ऐसा हमारे मन में आ गया। भगवान कृष्ण ने समझाया कि अरे भाई, ज्ञानी की, ब्रह्म ज्ञानी की कोई जाति थोड़ी ना होती है, तुम ये भ्रम कैसे पाल लिया तुमने? तब अर्जुन तो जानते थे, लेकिन फिर भी युधिष्ठिर के मन में आ गया तो नहीं बुलाया। अब कहा कि ठीक है, जाओ बुला कर लाओ, स्वपच्य मुनि को बुला कर लाओ। पांडव गए, युधिष्ठिर सबसे पहले गए, क्षमा प्रार्थना की, उनके चरणों पर गिरकर कहा कि गुरुदेव आप चले हमारे साथ और आपके बिना यज्ञ रुका हुआ है, यज्ञ पूर्ण नहीं होगा हमारा, चलिए। तो स्वपच्य मुनि ने कहा कि नहीं जाऊंगा, तूने तुझे जब बुलाना चाहिए था, यज्ञ शुरू होने के पहले निमंत्रण देना था, अब यज्ञ खत्म होने वाला है तब तू बुलाने आया है, तो पहले निमंत्रण देना चाहिए था, इसलिए नहीं जाऊंगा। एक शर्त है मेरी, उस शर्त को पूरा करेगा तो जाऊंगा। युधिष्ठिर ने कहा सारी शर्तें पूर्ण कर, पूर्ण कर दूंगा। तो ऋषि स्वपच्य ने कहा कि तुम्हें जो है सौ यज्ञों का फल मुझे देना पड़ेगा। युधिष्ठिर ने कहा पहला यज्ञ जीवन में किया है और सौ यज्ञों का फल कहां से लाके दूंगा, तो यह संभव नहीं है। वो खाली हाथ चले गए, सब गए, कोई नहीं ला पाया क्योंकि सबसे सौ यज्ञों का फल मांग दिया। भगवान कृष्ण ने द्रौपदी को समझा बुझाकर भेजा कि तुम जाओ और बुला कर ले आओ, और जब वो मांगे सौ यज्ञों का फल तो बोलना कि आपके दर्शन करने आई हूं और ना जाने कितने कितना पैदल चल के आई हूं, और पैदल चल के जब मैं यहां पर आई हूं तो जितने कदम मैंने आगे बढ़ाए हैं वो एक यज्ञ के बराबर है, और सौ सौ कदम तो बहुत पहले ही मैंने बढ़ा चुके होंगे, सौ चरण तो मैंने पहले ही रख दिए होंगे, तो कितने ही कदमों को मैंने बढ़ाया, आप उसमें से सौ यज्ञों का फल निकाल लीजिए और चलिए मेरे साथ। और जब ये बात कही तो स्वपच्य मुनि मान गए, कहा कि भाई ये तो बहुत चलाक निकली, बहुत सटीक उत्तर इसने दे दिया। ठीक है, संत मिलन को जाइए तज मोह माया अभिमान, ज्यो ज्यो पग आगे धरे कोटिन यज्ञ समान, ऐसा कहा गया है। तो ऐसा तर्क द्रौपदी ने दे दिया तो स्वपच्य मुनि मान गए और चल पड़े। और जब पहुंचे वहां यज्ञ में तो भगवान कृष्ण, अब भगवान कृष्ण थे तो राजपुरुष, ब्रह्मज्ञानी थे, अवतारी थे, लेकिन राजपुरुष थे। तो राजपुरुष के रूप में वो लीला कर रहे थे। तो उन्होंने ड्यूटी ले रखी थी अपने ऊपर कि भाई जो भी ऋषि मुनि आएंगे मैं उनके चरण धोऊंगा। तो वो सभी ऋषियों के चरण धोते थे। जैसे स्वपच्य मुनि के चरण धोने लगे, स्वपच्य मुनि ने मना कर दिया कि नहीं, मैं तुमसे अपना चरण नहीं धुलवा सकता। वैसे ही जैसे लाहिड़ी महाशय तैलंग स्वामी के पास पहुंचे और उनके चरण स्पर्श करने लगे तो तैलंग स्वामी ने गले लगा लिया, कहा कि नहीं, चरण नहीं, मैं तुमसे अपना स्पर्श करवाऊंगा। इस तरह से कह दिया, ठीक है। तो स्वपच्य मुनि ने मना कर दिया कि हे कृष्ण, मैं तुमसे अपने चरण नहीं धुलवा सकता, ठीक। तब पांडवों ने उनके चरण धोए और फिर वो यज्ञ में सम्मिलित हुए। तो इस प्रकार से कथा आती है। वैसे ही वशिष्ठ ऋषि का जन्म शूद्र में हुआ और वो ऋषि कहलाए। तो ब्रह्मज्ञानी अपने ध्यान योग से कोई ब्रह्मज्ञानी बनता है, अपने साधना से बनता है, अपनी तपस्या से बनता है, ठीक। अपनी तपस्या से कोई ब्रह्मज्ञानी अपने योग से, ध्यान योग से, अपनी साधना से, उसमें जो तप किया जाता है, तपस्या, अब तपस्या का भी अर्थ कई बार लोग अलग ढंग से ले लेते हैं। तो यहाँ पर तपस्या करने का मतलब है जो ब्रह्म ज्ञान हेतु जो तप किया गया, जो योग किया गया उसके लिए। नहीं तो कई बार संसारी कामना से भी लोग तपस्या कर लेते हैं, जैसे रावण ने किया था, ठीक है। उसने ब्रह्म ज्ञान के लिए तपस्या नहीं की थी, वो सशरीर अमर होना चाहता था और इसलिए उसने तपस्या की थी। तो ये सब बातें भी होती हैं। तो इस तरह से हमें विचारणीय विषय है ये सब, विचार करके बातों को समझना चाहिए। तो ब्रह्मज्ञानी किसी भी वेश में कहीं पर भी किसी तरह से भी हो सकता है। हमें बाहर दृष्टिकोण से हम अगर हम देखने की या पहचानने की कोशिश करेंगे, सिर्फ देखकर अगर हम जानना चाहते तो नहीं, उससे मिलकर उसके बाद उसकी विचारधारा, तो हमें पता लगना शुरू होगा कि भाई ये तो कुछ अलग ढंग से सोचने वाला व्यक्ति है, अलग ढंग से बात करने वाला व्यक्ति है, और उसके पीछे कारण होगा उसका ब्रह्म ज्ञान, ठीक। तभी जाकर ये सारी चीज़ें स्पष्ट होती हैं। तो चलिए यह हम जो है इस बात को समझें और समझकर आगे बढ़ें। तो आइए आगे चलते हैं। आपके टिप्पणियां, आपके कमेंट्स हैं बहुत सारे, उसको देख लेते हैं। इनके कमेंट्स हैं, बीच में डिस्कनेक्शन के कारण कई लोगों के कमेंट्स मैं नहीं पढ़ पाऊंगा, मुझे नहीं आए होंगे, आपने किए भी होंगे तो। हरिमोहन गुप्ता जी, क्या जीवन मुक्त ब्रह्मज्ञानी का पतन हो सकता है? हो सकता है क्या नहीं, कृपया बताएं। पता नहीं मुझे इस, वैसे इस प्रश्न का सही सही उत्तर मैं आपको कैसे दूं कि ब्रह्मज्ञानी का पतन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है। क्योंकि पतन किसे समझते हैं आप? हरिमोहन गुप्ता जी, आप पतन होना किसको समझते हैं? तो जब आप पतन होना, अब एक, अब जब आदि गुरु शंकराचार्य कह रहे हैं कि एक राजा की तरह ठाट बाट से युक्त राजा भी, एक ब्रह्मज्ञानी राजा की तरह ठाट बाट से युक्त भी दिखाई दे सकता है, युक्त भी दिखाई दे सकता है। तो ब्रह्मज्ञानी का राजा की तरह ठाट बाट से युक्त होना, क्या आप उसे पतन मानेंगे? प्रश्न यह है, क्या आप उसे पतन मान लेंगे? लेकिन यहां पर शास्त्र तो पतन नहीं मानते। तो प्रश्न यह है, आप मुझसे प्रश्न कर रहे हैं, इसीलिए मैंने पहले ही कह दिया कि मैं आपके प्रश्न का उत्तर नहीं दे सकता।
आप पतन का क्या अर्थ समझते हैं? What do you understand by पतन? यहीं पर समस्या खड़ी हो जाएगी कि आप पतन से क्या समझते हैं, कैसे मानेंगे कि फलाना व्यक्ति का पतन हो गया? जब आप किसी वेशभूषा या बाहरी अवस्था से ब्रह्मज्ञानी को नहीं पहचान सकते तो उसके पतन को कैसे पहचानेंगे कि उसका पतन हो गया? यह अपना निजी मामला है, ठीक है, यह अपना निजी मामला है। पतन हुआ तो वो भोगेगा, और अगर नहीं हुआ पतन तो वो अपना आगे बढ़ेगा, वो अपना जाएगा। पतन किसका होगा, किसका पतन हो सकता है? जिसने उस अवस्था का अनुभव नहीं किया, उस अवस्था में नहीं पहुंचा जिसे ब्रह्म ज्ञान कहते हैं। वो ब्रह्म ज्ञान का मार्गी है। तो कई बार मार्गी को भी या तटस्थ ज्ञान रखने वालों को भी ब्रह्म ज्ञानी कह दिया जाता है, ठीक है, तो उसका तो पतन हंड्रेड परसेंट हो ही सकता है। लेकिन जो ब्रह्म ज्ञानी हो गया, यहां पर विवेक चूड़ामणि साहित्य के अनुसार, शास्त्र के अनुसार, जो ब्रह्म ज्ञानी हो गया, जिसने ब्रह्म को जान लिया, योग रतो वा भोग रतो वा संग रतो वा संग विहीन, बात खत्म, नो चांस, उसके पतन का कोई चांस नहीं। वो लाखों भोग भी करेगा तो भी उसका पतन नहीं है। अगर वो लाखों भोग भी करता है तो भी उसका पतन नहीं है, ठीक, क्योंकि ब्रह्म ज्ञान, इसीलिए ब्रह्म ज्ञान घोषणा का विषय नहीं होता कि मैं ब्रह्म ज्ञानी हूं, यह घोषणा का विषय नहीं है कि भाई मेरी शरण में आओ, हम सब, मैं ब्रह्म ज्ञानी हूं और सब मेरी शरण में आ जाओ, या हमारे गुरु जी की शरण में आ जाओ। पूरी दुनिया में हमारे ही गुरु जी एक ब्रह्म ज्ञानी है, दूसरा कोई ब्रह्म ज्ञानी नहीं है, यही कल्याण करेंगे, दूसरा कोई कल्याण नहीं करेगा। तो मार्केटिंग जो चलती है, ठीक है, तो अगर कोई ऐसा घोषणा करता है तो ब्रह्म ज्ञान कोई घोषणा का विषय नहीं है, ठीक, पहली बात तो ये। तो उसका पतन, जो मूल जो ब्रह्मज्ञानी है उसके पतन का कोई मतलब भी नहीं है। पतन और उत्थान इन दोनों से मतलब नहीं, लक्ष्य अलक्ष्य, जन्मा अजन्मा, कैसी बातें की गई, सुन ली, सोच लीजिए। ना वो इंद्रियों को विषयों में लगाता है और ना ही वो इंद्रियों को विषयों से हटाता है। क्या समझते हैं इस बात से? आदि गुरु शंकराचार्य लिखते हैं कि ना वो इंद्रियों को विषयों में लगाता है और ना ही विषयों से हटाता है, ठीक है। तो परम जगत नारायण जी बहुत अभिनंदन, बबीता धीमान जी, बलवंत सिंह गोहिल जी, हरिमोहन गुप्ता जी, गुरुदेव प्रणाम। महादेव के ऊपर प्रकृति के गुणों का प्रभाव पड़ता है कि नहीं, कृपया महादेव जी से पूछिए, मुझे नहीं पता इस प्रश्न का उत्तर।
ठीक, आप महादेव से पूछिए कि भाई आपके ऊपर प्रकृति का गुणों का प्रभाव पड़ता है कि नहीं पड़ता है। मुझे इस प्रश्न का उत्तर नहीं पता। हाँ, इतना जानते हैं कि जो योगी समाधि में है, वो चाहे महादेव हो चाहे जो भी हो, जो समाधि की अवस्था में लीन है उसके ऊपर प्रकृति, क्योंकि वो प्रकृति के बंधन को तोड़ चुका होता है, वो त्रिगुणी माया के जो बॉर्डर है उसको वो खंडित कर चुका होता है, तो उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। लेकिन आपने महादेव के बारे में पूछा है तो आप कैलाश की यात्रा कीजिए और महादेव से मिलिए और उनसे पूछिए। विक्रम सिंह जी, <coughs> योगी की क्या समय क्या समय सीमा होती है, यह भी मुझे इसका कोई ज्ञान नहीं है कि उसकी क्या समय सीमा होती है और किस संदर्भ में क्या समय सीमा होती है। ये तो कर्म संस्कारों से चीज़ें आगे बढ़ती रहती हैं और फिर कोई किसी लेवल पर है, कोई किसी लेवल पर है, ध्यान योग करते करते वो आगे बढ़ता है। स्मिता सामंत जी, सुदेश वसुदेव जी, बहुत अभिनंदन। राजू पाल जी, देवकरण केलकर जी, विंदेश्वर मिश्रा जी, चंद्र शर्मा जी, शंकर प्रसाद जी, अवनी प्रधान जी, उषा श्रीवास्तव जी, गोविंद प्रसाद नेमा जी, रूपलाल विश्वकर्मा जी, रमेश पेशवानी जी, भूपेंद्र सिंह जी, विनोद के सूद, सुरम पत्याल, पिंटू वासवा, अर्जन चौहान, सीताराम माली, शंकर प्रसाद जी, आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन है। क्या ब्रह्मज्ञानी आश्रम बना सकता है? बना भी सकता है, बना भी सकता है, लेकिन आश्रम बनाकर बैठा है तभी ब्रह्मज्ञानी है, ये कोई पहचान नहीं है, ये कोई कसौटी नहीं है। आजकल के कॉरपोरेट गुरुज बड़े आश्रम बनाने में तत्पर हैं, क्या इनमें भी कोई ब्रह्मज्ञानी हो सकता है? हो भी सकता है। आप उनकी, आप देखिए कि वो कैसी चर्चा करते हैं, शास्त्र सम्मत सही से चर्चा करते हैं या फिर अपनी ही कुछ, अपना ही कोई कल्ट खड़ा करने में लगे हुए हैं। बस इतना ध्यान रखिए कि ब्रह्मज्ञानी कभी आपको भ्रमित करने का काम नहीं करेगा। वो खुद को सर्वश्रेष्ठ साबित करके अपने आप को भ्रमित करने का काम वो कभी भी नहीं करेगा, इतना ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगर वो आश्रम भी बनाकर बैठा है, नहीं भी बनाकर बैठा है, कैसे भी है, वो आपको मिसगाइड करने का काम नहीं करेगा और उसे इस बात की चिंता भी नहीं करेगा कि आप उसका अपमान करेंगे, सम्मान करेंगे। वो खरी खरी थोड़ा बोलने वाला हो सकता है कि खरी खरी बातें करे। ठीक है, तो हाँ, आजकल के गुरु हैं जो एक्सेप्टेंस ढूंढते रहते हैं पूरी दुनिया से, पूरी दुनिया से एक्सेप्टेंस ढूंढते रहते हैं कि हमारे, हमें ज्यादा से ज्यादा लोग एक्सेप्ट करें और हमारे फॉलोअर बने, और इस चक्कर में वो बहुत कुछ ऐसा बोलेंगे, ऐसा कहेंगे, ऐसा व्यवहार करेंगे। ठीक है, तो अब वो जानते हैं वो क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं और किस ढंग से। अब बहुत तरह के लोग हैं, बहुत तरह के एजेंडा चलाते हैं। मैं ऐसे भी कुछ महानुभाव को जानता हूं। अब मैं यहाँ पर अब पूरी तरह से किसी का नाम नहीं लूंगा मैं। कुछ ऐसे भी हैं जो वेदांत का सहारा लेकर कम्युनिस्ट मूवमेंट चलाना चाहते हैं।
वेदांत का सहारा लेकर कम्युनिस्ट मूवमेंट चला देना चाहते हैं। कुछ ऐसे भी पड़े हुए हैं, अब क्या किसी को कहा जाए, और वो ऐसे ऐसे लॉजिक कहीं ना कहीं से देंगे और शंकर के आदि गुरु शंकराचार्य के ग्रंथों पर अपनी व्याख्या भी दे देंगे। ठीक है, तो वो कुछ अजीब सा ही मूवमेंट चलाना चाहते हैं, कम्युनिस्ट मूवमेंट। हमारे देश में एक बहुत बड़े पद पर बैठे हुए अपने आप को वेदांती कहने वाले एक व्यक्ति हुए बहुत उच्च पद पर, जैसे कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति जैसे पद होते हैं, वैसे पद पर बैठने वाले एक व्यक्ति ने वेदांत को सहारा बनाया था कम्युनिस्ट मूवमेंट चलाने का। और और भी कुछ ऐसे हैं जो इस प्रयास में लगते हैं। तो इसीलिए शास्त्र सम्मत विचारधारा को समझिए और इसीलिए शास्त्रों का प्रचार जरूरी है, खासकर आज के समय में नितांत आवश्यक है, क्योंकि गैर शास्त्र विचारधारा का प्रचार हो रहा है। तो अगर शास्त्रों के प्रति आप जागरूक नहीं होंगे तो गैर शास्त्र विचार शास्त्रीय विचारधारा का जो इन्फेक्शन हो रहा है उसको कैसे पकड़ेंगे? कौन से गुरुजी अपनी डफली बजा रहे हैं या सनातन धर्म के शास्त्रों का प्रचार कर रहे हैं या शास्त्र विचारधारा को प्रस्तुत कर रहे हैं, या अपना ही राग अलापने में लगे हुए। तुलसीदास जी ने लिखा, मार्ग सोई जाके जो भावा, पंडित सोई जो गाल बजावा, मिथ्या रंभ दमरति जोई ताके संत कहे सब कोई। हम्म? तो कौन अपने अपने ही डफली बजाने में लगे हुए हैं और कौन जो है शास्त्र सम्मत चर्चा कर रहे हैं, आप कैसे जानोगे, आप कैसे समझोगे, जब तक शास्त्र ज्ञान का, शास्त्र विषय का प्रचार नहीं होगा और सही ढंग से नहीं होगा, पक्षपाती ढंग से नहीं। क्योंकि जो संप्रदायवादी हैं, जो किसी कल्ट से, किसी आश्रम से, किसी गुरु के शिष्य होकर जब वो और किसी संप्रदाय से जुड़कर जब वो चलते हैं और जब वो शास्त्रों की व्याख्या करते, चाहे उसमें देश की बड़ी से बड़ी संस्था क्यों ना हो और उसके लाखों फॉलोवर क्यों ना हो, मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर क्यों ना हो, लेकिन जब भी वो शास्त्र व्याख्या करेंगे तो अपनी संस्थानीय अभिमान को, अपने संस्थानीय महत्वाकांक्षा को और संस्थान के का जो स्वाभिमान है, अभिमान है, उसको संतुष्ट करते हुए ही सारी व्याख्या करेंगे। ये ध्यान रखिएगा। उनके संस्था में जिसका उन्होंने लॉकेट पहना हुआ है, जिस गुरुजी का उन्होंने लॉकेट धारण कर लिया है, तो या फिर गुरुजी ने क्या समझाया था वो सब छोड़ दीजिए, संस्था में क्या चल रहा है, संस्था के लोग किस तरह से जुड़े, अधिक संख्या में जुड़े और जुड़े रहे और एक्सेप्टेंस बढ़ता रहे, इस उद्देश्य से इसको टारगेट लेकर ही वो शास्त्र व्याख्या करेंगे।
ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसीलिए मैं कई बार ग्रुपिंग में विश्वास नहीं करता हूं और ना ऐसा करने का, ग्रुपिंग करने का प्रयास करता हूं, ठीक है। चलिए, लोग मिलते हैं, सामूहिक रूप से लोग मिलते हैं, जुड़ते हैं, तो वो अच्छी ही बात है, परंतु अगर वहां पर संस्थानीय इंस्टीट्यूशनल बैरियर, स्वामी विवेकानंद ने अपने complete work of Swami Vivekananda अगर आप पढ़ेंगे तो उन्होंने इंस्टीट्यूशनल बैरियर के बारे में बताया है कि जो इंस्टीट्यूशंस होती हैं, जो संस्थाएं होती हैं, वो आपकी आध्यात्मिक उन्नति में बाधा बन जाती हैं, वो आपकी आध्यात्मिक उन्नति में बाधा बन जाती हैं। और जब आप आध्यात्मिक उन्नति करोगे तो संस्था के जो मुखिया हैं या जो गुरुजी हैं या वहां के जो प्रीचर हैं, वो आपको कहेंगे तुम स्वार्थी हो रहे हो, तुम सेवा छोड़कर साधना करने में लीन होने जा रहे हो, तुम स्वार्थी हो रहे हो, तुम स, आ, सेवा में लगो, संस्थान के कार्य में लगो। और सेवा उनका वही है, जो संस्थान का कार्य कर रहा है वही सेवा है। और फिर वो ये भी समझाएंगे आपको कि भाई एक एक संस्था अपने शिष्यों को ये समझाती है, क्या समझाती है कि शिष्य ने पूछा गुरुजी से, क्या हमें गरीबों को दान करना चाहिए, भिखारियों को, गरीबों को दान देना चाहिए, उन्हें हमें दान करना चाहिए? तो गुरुजी से यह सुनने को मिला कि नहीं, अगर तुम उनको दान दोगे तो उनका जो कर्मों का भोग है, जो वो कर्म भोग रहे हैं, उसमें तुम बाधा उत्पन्न करोगे। मतलब वो ये कहना चाहते हैं कि अगर किसी ने दान दे दिया किसी गरीब आदमी को या किसी भिखारी आदमी को, अगर दान दे दिया किसी ने, तो उसके कर्म भोग में बाधा उत्पन्न कर दी। ये समझाना चाहते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जिसके कर्म में मिलना लिखा होगा उसी को तो मिलेगा भी, चाहे दान के रूप में मिले। तो ऐसे क्यों गुरुजी ने ऐसा क्यों सुनाया कि भाई अगर कोई भिखारी है, अगर कोई ऐसी चीजें हैं, गरीब आदमी है, दरिद्र आदमी है, तुम उसको दान मत दो, क्योंकि तुम्हें दान तो यहां हमारे आश्रम में देना है, तो उसको दोगे तो उसके कर्मों के में तुम बाधा उत्पन्न करोगे और उसे कर्मों का फल मिलेगा नहीं, तो वो मोक्ष को कैसे प्राप्त करेगा? कनेक्शन जोड़ दिया जाएगा। और जो है तुम यहां दान दो तो तुम्हारा कल्याण होगा। तो भाई जो हमारे चेले शिष्य हैं, फॉलोअर हैं, उनका एक रुपया भी कहीं और ना जाकर सारा हमारे पास ही आना चाहिए। गुरुजी यह भी कह सकते थे कि हाँ ठीक है, तुम्हारे सामने कोई दरिद्र आता है, कोई भिखारी आता है, तो उसको थोड़ा दे दो।
यह भी तो कह सकते थे। चलो ठीक है, गुरु को दान दक्षिणा दीजिए, गुरु को देना चाहिए, लेकिन आप ये तो मना मत कीजिए कि भाई तुम किसी गरीब या किसी असहाय व्यक्ति की सहायता ही मत करो। सहायता करोगे तो उसे कर्मों में तुम बंधन बन जाओगे। ये कहां, ये कौन से शास्त्र में लिखा है भाई? ये कहां कोई शास्त्र प्रमाण है गुरु जी के इस बात का? तथाकथित किसी, हो सकता है कि आप भी ऐसे किसी संस्था से जुड़े हो जहां गुरु जी ऐसा समझाते हो, क्योंकि मैंने यह दो तीन संस्थाओं में यह बात देखी है भटकते भटकते कि जहां पर इस प्रकार की बातें समझाई जाती है। ठीक है, तो ये जो इंस्टीट्यूशनलिज्म है, ये कहीं ना, हाँ, इंस्टीट्यूशन और इंस्टीट्यूशनलिज्म, संस्थानवाद, संस्थान बनाना, आश्रम बनाना और आश्रमवाद चलाना, संस्थानवाद को एक डेवलप करना, वो गलत है, वो नहीं होना चाहिए। और उसी के लिए इंस्टीट्यूशनलिज्म की बात की है उन्होंने, आदि गुरु शंकराचार्य ने, कि जो क्षमा करें, स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने कि institutionalism is the barrier in spiritual development, वह एक बाधा है आपकी आध्यात्मिक उन्नति में, संस्थानवाद, इंस्टीट्यूशनलिज्म। और एक कई पेजेस में इस बात को स्वामी विवेकानंद ने बताया है। तो इसीलिए संस्थानवाद जो है, इससे अपनी रक्षा करो, बस ये समझने की इच्छा। बाकी आश्रम बनाते हैं, हो सकता है कोई ब्रह्मज्ञानी आश्रम बना ले, हो सकता है, और बनाया है, पीछे इतिहास में ऐसे उदाहरण है। तो इसीलिए आप आश्रम देखकर मत जाओ कि वो उनके पास बहुत भीड़ है, उनके बहुत सारे शिष्य हैं, तो वो ब्रह्मज्ञानी ही होंगे। यह कोई प्रमाण, या वो ब्रह्म ज्ञान की घोषणा करते हैं तो वो ब्रह्मज्ञानी ही होंगे। वो कहते हैं आओ मेरे पास ब्रह्म ज्ञान लो, ब्रह्म ज्ञान लो, ब्रह्म ज्ञान लो। तो ब्रह्म ज्ञान तो कोई दे नहीं सकता, ब्रह्म ज्ञान के मार्ग दे सकता है। शास्त्र और गुरु भी तटस्थ ले जाते हैं हमें। आदि गुरु शंकराचार्य कह रहे हैं विवेक चूड़ामणि में, साफ साफ लिख रहे हैं। तो मार्ग पर हमें ला सकते हैं ब्रह्म ज्ञान के। और मार्ग क्या है? DHYAN YOG ही मार्ग है। ब्रह्म ज्ञान का मार्ग DHYAN YOG ही है। इसलिए DHYAN YOG जब तक नहीं होगा तो, तो ब्रह्म ज्ञान होने का, उस ओर बढ़ने का, निधिध्यासन के बारे में जो आदि गुरु शंकराचार्य चर्चा कर रहे हैं कि श्रेष्ठ क्रिया है निधिध्यासन, तो निधिध्यासन के द्वारा, DHYAN YOG के द्वारा ही ब्रह्म ज्ञान की उपलब्धि संभव है। ठीक है, तो इसीलिए वो हो सकता है, नहीं तो वो राजा जनक की तरह राजपुरुष हो कोई, कहीं किसी रूप में हो, कहीं किसी रूप में हो, कई तरह से वो हो सकता है। तो यह कोई ऐसा फिक्स करके हमें नहीं चलना चाहिए कि आजकल के कॉरपोरेट गुरुज बड़े आश्रम बनाने में तत्पर हैं। हाँ, कुछ लोग हैं तो बात सही है, लेकिन हाँ, एक तरह का व्यापार भी लोग समझते हैं इसको, एक तरह की सफलता भी लोग समझते हैं इसको। आजकल कुछ लोग इस उद्देश्य से भी प्रवचनकर्ता या कथावाचक बन जाते हैं कि उनको जो है एक प्रोफेशन शुरू करना है, ठीक है, कि भाई उनको कुछ गुरु बन जाना है, इट्स आल्सो ए प्रोफेशन. कुछ लोग ऐसा दृष्टिकोण रखते हैं, कुछ लोग ऐसा दृष्टिकोण भी रखते हैं, ठीक है। तो बात ये नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं, बात यह है कि वो दे क्या रहे हैं, वो सही चीज दे पा रहे हैं, नहीं दे पा रहे हैं, क्या दे पा रहे हैं, क्या वो सामने दे पा रहे हैं, यह महत्वपूर्ण है, ठीक। तो यह हमें इस पर हमें विचार करना चाहिए। चिंतन का विषय है, सामाजिक चिंतन का विषय है, और चिंतन करके, विचार करके ही हमें आगे बढ़ना चाहिए, ठीक। तो चलिए, तो गुरु इसलिए कहा गया है कि पानी पियो छान के, गुरु करो जान के। तो ये अभी भज गोविंदम स्त्रोत पे हम चर्चा शुरू करते हैं, तो उसमें फिर आपको ऐसी चर्चाएं बहुत साफ-साफ मिलेंगी, ठीक है। आदि गुरु शंकराचार्य ने की है। तो किसी संत या गुरु को भी अगर हम मानते हैं तो कैसे हमें मानना चाहिए, कैसे हमें उन्हें जानना चाहिए, किस प्रकार से उनके पास हमें जाना चाहिए, तो वो बड़े ध्यान देने वाली बात है। तो उन्होंने कहा है कि विचारों को ही समझना चाहिए, प्रेरणा को ही समझना चाहिए, बाहरी व्यवहार से कुछ बात प्रमाणित नहीं होती है, ठीक है। तो ये आप समझ के चले, बस इतना ही पर्याप्त है, इतना ही अच्छी बात है। बाकी ठीक है, आश्रम भी बनाया हो बनाया हुआ कोई ब्रह्मज्ञानी हो सकता है, ये नहीं कह सकते कि नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन वो कोई कसौटी नहीं है कि आश्रम बनाया है, कोई गुरु पद पर आसीन है और गुरुओं जैसा एकदम व्यवहार करता है, दाढ़ी बाल बढ़ाया है, कुछ इस तरह का वो प्रदर्शन कर रहा है, तभी ब्रह्मज्ञानी है। नो, लोग सेक्ट बनाते हैं। देखिए, ज्यादातर जो आश्रम बनाते हैं और जो गुरु हैं वो संप्रदाय बनाने में लगे रहते हैं। वो यूनिफॉर्म कोड देंगे, ड्रेस कोड देंगे आपको, आपको एक वेशभूषा प्रदान करेंगे ताकि आप देखते ही पता चल जाएगा कि फलाना तो उन गुरु जी का चेला है। तो दे आर डेवलपिंग सेक्ट, एक संप्रदाय वो डेवलप करने में लगे रहते। क्यों? बिकॉज अब इसका एक पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी होता है सेक्ट डेवलप करने। अरे भाई इन्होंने अपना इतने फॉलोअर बना लिए, अब नेताजी लोग भी प्रभावित होते हैं ना ऐसे लोगों से, इसके बहुत ज़्यादा ज़्यादा फॉलोअर हैं। नेताजी को ज्ञान ध्यान से कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो प्रभावित होंगे कि भाई इस व्यक्ति के बहुत फॉलोअर हैं, तो उसके सामने वो सिर झुकाएंगे, ठीक है। इनका बहुत बड़ा संप्रदाय दिखाई दे रहा है, इनका बहुत बड़ा सेक्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, इनकी ताकत दिख रही है, इनका लोकतांत्रिक ताकत बन जाती है, फिर डेमोक्रेटिक पावर बन जाती है फिर, तो एक पॉलिटिकल इश्यू भी बन जाता है आश्रम होना और बहुत सारे अनुयायी या फॉलोअर होना, और जब वो एक ड्रेस कोड में दिखाई देंगे, एक तरह का लेबल लगाएंगे, एक तरह का लॉकेट पहनेंगे और कुछ इस तरह का लेबलिंग करेंगे अपना, तो वो लगेगा कि फलाना ही ये तो वहीं से जुड़े हुए हैं, वहीं के। तो इस तरह से चीज़ें भी हो सकती हैं, तो इस तरह की चीज़ें भी होती हैं। लेकिन मान लो कोई ऐसा भी कर रहा है तो हो सकता है कि वो ब्रह्मज्ञानी हो, ठीक है। तो ये कोई बाहरी, कोई बाहरी चीज, कोई प्रदर्शन ब्रह्म ज्ञान का विषय नहीं, ये हमारी अपनी सतर्कता। इसीलिए इस चैनल के माध्यम से शास्त्र ज्ञान को रखकर बस आप इतना समझ लो कि आपको अगर किसी संत ब्रह्मज्ञानी को जानना है तो आप कैसे जानने की कोशिश करोगे, ठीक है। क्या आश्रम देखकर जाओगे, क्या भीड़ देखकर जाओगे, क्या विद्वता देखकर जाओगे, क्या देखकर जाओगे, क्या समझकर जाओगे, ये हमें विचार करने की आवश्यकता है, ठीक। अजीत जी बहुत बहुत अभिनंदन है, अजीत अपराजित। जयंती भाई दारजी जी अभिनंदन। कन्हाई कुमार जी बहुत अभिनंदन। राम गोपाल जांगीर, गणेश पवार जी, ज्योति दत्ता जी, राकेश मराठे जी, पंकज सोनी जी, गौरव सिंह जी, विक्रम सिंह जी, पारजी जी ठाकुर, राकेश चंद्र शर्मा। प्रारब्ध के फलस्वरूप अगर दुख मिलते हैं तो क्या किसी उपाय से उनसे बचा जा सकता है? जी हाँ। यथे धांसी समिधोर अग्नि भस्म सात कुर्ते अर्जुन ज्ञान अग्नि सर्वकर्माणि भस्म सात कुर्ते तथा। ज्ञान अग्नि से बचा जा सकता है। ज्ञान अग्नि से हम कुछ बचाव कर सकते हैं। ब्रह्मज्ञानी तो प्रारब्ध का भी बाध कर देता है, और जो साधारण साधक है, जो ब्रह्म ज्ञान के मार्ग पे चल रहे हैं, मार्गी हैं, वह संचित कर्म को और आगामी कर्मों को रोक देते हैं, लेकिन प्रारब्ध उनको भोगना पड़ता है। ये चर्चा विवेक चूड़ामणि में हो चुकी है, ठीक है। तो प्रारब्ध के दुख से हमें राहत मिल सकता है, या फिर दुख आए भी तो हम उतने दुखी ना हों, क्योंकि अलग-अलग लोगों का जीवन अलग-अलग होता है। कई बार एक दुख एक व्यक्ति को बहुत प्रभावित करता है, दूसरे व्यक्ति को नहीं करता। एक ही दुख, एक ही परिस्थिति एक व्यक्ति को बहुत प्रभावित करेगा, दूसरे व्यक्ति को नहीं करेगा, ठीक है। तो यह भी एक स्थिति बनती है। संयुक्ता पटेल जी बहुत अभिनंदन आपका। गोपाल दास जी गुरुदेव प्रणाम। ऋषि ददंग ने इंद्र को ब्रह्मा विद्या देने से मना कर दिया। यह विद्या उसी को दिया जा सकता है जो दुरुपयोग ना करे। ब्रह्म विद्या से संसार का अहित हो सकता है? जी नहीं, ब्रह्म विद्या से संसार का अहित नहीं होता, ठीक है। ब्रह्म विद्या से संसार का क्या अहित होगा? जो ब्रह्मलीन हो गया वो संसार का अहित ही क्या करेगा, ठीक है। तो वहां पर जो ब्रह्म विद्या की चर्चा है वह एक अलग चर्चा है। वो ब्रह्मा के द्वारा बनाए हुए सृष्टि की संपूर्ण विद्याओं की चर्चा है।
ठीक, तो ब्रह्म विद्या का दुरुपयोग नहीं हो सकता। यह भ्रम होगा जब आप पुराण पढ़ेंगे, क्योंकि पुराणों में प्रसंग महत्व होते हैं। इसीलिए पुराणों का अध्ययन करने के पहले सूत्रों को पढ़ना चाहिए। सूत्र मतलब योग सूत्र, ब्रह्मसूत्रम, विवेक चूड़ामणि भी ब्रह्मसूत्र है, ठीक। तो इस प्रकार से सूत्रों को, मीमांसा सूत्र, न्याय सूत्र, सूत्र जो हैं वो डायरेक्ट फिलॉसफी हैं, डायरेक्ट फॉर्मूलाज हैं, वो बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको देते हैं सनातन धर्म का। वो समझ लेंगे, फिर पुराणों की कथा पढ़िए, फिर पुराणों की कथा पढ़िए। इसीलिए जो ब्रह्म ज्ञान है, ब्रह्म विद्या, यहां पर विद्या शब्द वैसे ही जुड़ गया है, तो ज्ञान और विद्या का भी एक फर्क होता है। विद्या इज स्किल, ज्ञान इज एक्सपीरियंस, अनुभव, ठीक। तो इसलिए कुछ और संदर्भ, जैसे ब्रह्मास्त्र कहते हैं कि भाई ब्रह्मास्त्र मार मार दिया अश्वत्थामा ने, हम्म, महाभारत के युद्ध में अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र का, तो क्या वो ब्रह्मज्ञानी था जो ब्रह्मास्त्र चला दिया? जी नहीं। जिसमें ब्रह्मदेव मतलब ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी की जो शक्ति है, सृष्टि करने के जिसमें शक्ति है, विनाश करने के जिसमें शक्ति है, वैसा शस्त्र, वैसे शस्त्र का संधान किया तो उसे ब्रह्मास्त्र कहा गया। तो यहां पर ब्रह्म विद्या जो कहा जाता है वो उस ब्रह्म के लिए नहीं है, यह ब्रह्मा जी जो हैं, जो देवता हैं, सृष्टि भाव के देव देवता ब्रह्मा हैं, पालन भाव स्थिति भाव के देवता विष्णु हैं, और संहार प्रलय भाव के देवता शिव हैं, प्रलय भाव के देवता शिव हैं। तो देवता भाव रूप होते हैं। तो यहां पर जो ब्रह्म विद्या जो इंद्र को नहीं दी, वो ब्रह्मा जो सृष्टि करता है, जो सृष्टि भाव के देव हैं, उनकी जो विद्या है, उनकी जो शक्ति है, सृष्टि करने की जो शक्ति है, वो विद्या नहीं दी, उसका दुरुपयोग हो सकता है, ठीक है। लेकिन ब्रह्म ज्ञान का दुरुपयोग नहीं होता, ठीक। तो ये ब्रह्म विद्या और ब्रह्म ज्ञान के भेद को समझिए। शब्दों का प्रयोग किस लिए हुआ है? इसलिए अगर सूत्र क्लियर होंगे, संभव समस्या ये है कि भागवत कथा लोग सुनने जाते हैं लेकिन कभी मूल सूत्रों का अध्ययन नहीं करते हैं, वैदिक सूत्रों का अध्ययन नहीं करते हैं, ठीक है। अगर वैदिक सूत्र क्लियर हो जाए, स्पष्ट हो जाए, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए, तो पुराणों की कथा से प्रश्न नहीं बनेंगे, संशय नहीं होगा, ठीक। तो यह ये थोड़ा विचार करना चाहिए और उसी के प्रयास में यहां पर इस चैनल के माध्यम से लगे हुए हैं। चलिए ठीक है, प्रशांत सेठ जी बहुत अभिनंदन आपका। इसी के साथ विराम देते हैं। आगे के कमेंट्स मुझे उपलब्ध नहीं है क्योंकि बीच में डिस्कनेक्शन हो गया था, इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था और बफरिंग आ गया था काफ़ी देर तक। फिर से कनेक्ट हो गया कुछ देर में तो फिर चर्चा में ना, ज़्यादा देर नहीं रहता तो फिर छोड़ ही देते, लेकिन कनेक्ट हो गया तो फिर मैंने शुरू कर दी, तो इसलिए आगे कमेंट मुझे नहीं मिल पाए हैं इनके आगे।
तो ठीक है, आपने किए होंगे लेकिन मुझे नहीं प्राप्त हो पाए हैं। तो चलिए इसी के साथ विराम देते हैं और कल फिर 9 बजे लाइव चर्चा में मिलते हैं और चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का, जुड़े रहे, बने रहिए। और अगर आपको लगता है कि इस चैनल के माध्यम से कुछ आपको प्राप्त हो रहा है और आपको लगता है कि हाँ ये सब बातें जानना समझना जरूरी है, जरूरी है, तो निश्चय ही धर्म सेवा समझकर, समाज सेवा समझकर वीडियोस को शेयर भी कर दिया करें। ठीक है, वीडियोस को शेयर भी कर दिया करें। तो चलिए इसी के साथ विराम देते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का।